आज हम सब्जेक्ट CET के टोफिक ओडियो विजुल एड्स के बारे में अध्यान करेंगे ओडियो विजुल एड्स ऐसे इंस्टेक्शनल डिवाइस होते हैं जो टीचर्स के लिए सायक होते हैं और जिटका यूज करके टीचर अपने स्टुडेंट्स को एफेक्टिव तरीके से लेक्शर डिलीवर करता है जैसे कि ब्लैकपोर्ट, पोस्टर, फ्लैस कार्ड, एल्सिडी प्रोजेक्टर इन सब के माध्यम से अपने लेक्शर को डिलीवर करता है जिससे लोगों के अंदर एक इंट्रेस्ट जगता है उनके बीच में और वो सही तरीके से लेक्शर को अडिस्टेंड कर पाते हैं अब हम इंट्रोडेक्शन के बारे में डिसक्स करते हैं इसका इंट्रोडेक्शन क्या है तो ओडियो विजूल एट्स आर एड़ डिवाइस देट हैट एट हैट थेट तो टीचर तो टो ट्लेरिफा एकुरेट कंसर्प्ट एंड इनेबल तो मेक लर्निंग मोर इफेक्टि नहीं ले पाते हैं अब यदि हम इंस्ट्रेक्शनल डिवाइस जैसे कि ब्लैकबॉड पॉस्टर एलसेडी प्रोजेक्टर का यूज करके यूज करके लेक्चर डिलीवर करते हैं तो वो लेक्चर बहुत एफेक्टिव रूप से इंट्रेस्टिंग और मिनिंग्फुल बन तो एक्सप्लैन बाइपिचर्स विच कंटेंड अबाउट 150 पिचर और एस्पेक्ट ऑफ एवरी लाइफ कॉम्मियस कॉम्मियस वाज दा फर्स्ट एजुकेटर कॉम्मियस पहला एजुकेटर है जिन्होंने एक बुक तयार करी और उस बुक को एक्सप्लैन किया बाइपि और लोगों को वह चीज ज्यादा अच्छी तरीकी समझ पाई समझ सके जिससे क्या है कि आज हम ओडियो विज्वल एड्स के बारे में पढ़ पा रहे हैं उसके बारे में समझ पा रहे हैं आज हम ब्लैक बॉट चार्ट पॉस्टर फ्लैस कार्ट आधी का उप्योग हम कर प सबहरी इस दौज़ाओ तरीके से चीज को समझ पाते हैं और लेक्चर को अंडरेस्टेंड कर पाते हैं अब हम डिसकस करते हैं इसके देफिनिशन के बारे में में डेफिनेशन्स जो किंडर जे एस जेम्स द्वारा दी गई है पहली डेफिनेशन आती है आपकी ओडियो विज्वलेट्स और एनी डिवाइस विच केन बी यूज़ तो मेक दर लर्निंग एक्स्पिरियंस मोर कंक्रीट मोर रियालिस्टिक एंड मोर भी डायनियमिक इसमें जो कंक्रीट है कंक्रीट का मतलब होता है ठोसरूप देना रियलिस्टिक का मतलब होता है एक तर исп दोसर ओधियमिकी अPe पताया कि एवी एड्स ऐसे डिवाइस है जिसका उप्योग करके हम अपनी लर्निंग को एक ठोश रूप दे सकते हैं उस पर रियालेटी ला सकते हैं एवं अपने आपको एनर्जेटिक एवं एक्टिव का अनुभाव करा सकते हैं इसके बाद हमारी सेकेंड डेफिनिशन आती है बटन के इनुशा ओडियो विजवल एड्स और दो सेंसरी ऑबजेट इमेज्ट इनिसीएट और इस्टिमलेट और रेनिफॉर्स लर्निंग मिन्स ऑड्योविजवल एड्स ऐसे सेंसरी ओबजेक्ट्स या इमेज्ट्स होते है जो हमारी study जो हम करते हैं, जो हम सीखते हैं, उसके अंदर एक सक्तिसाली आपको ससक्त बनाते हैं और आपको कहाए कि अक्टिवनेस उसके अंदर लेके आते हैं, ताकि आप अपनी studies को सही तरीके से effective भी रूप से उसको सबज़ पाए नेश्ट हम पढ़ते हैं इसके purpose और importance के बारे में, तो पहला importance आपका आता है, to make, to improve and make teaching effective, यानि कि आप aviates के मध्यम से आप अपनी teaching को बहुत अधिक effective बना सकते हो और अपनी teaching के अंदर और ज़्यदा improvisations ला सकते हों, blackboard का यूज करके, chart का उपयोग करके, ताकि उसका यूज करते हैं हम तो बहुत ज़्यादा क्या है कि अच्छी तरीके से लोगों students के सबज में अच्छी तरीके से वो आता है, तूसरा आता है वो समझ भी पाती है, तीसरा आता है आपका to make learning interesting and profited, आपका जो learning activities है वो heavy arts के माध्यम से interesting बनी रेती है, जिससे students को उसका फायदा भी मिलता है, profit मिलता है और वो उस चीज को समझ पाते हैं सही तरीके से to increase attention and concentration, students के बीच में attention आता है, concentrate होते हैं वो उस चीज के लिए, ज्यानपूर्वा कुस चीज को पढ़ते हैं और समझते हैं to enable the students to learn faster to remember for long duration, students के बीच में learning की जो capacity है वो एक fast हो जाती है, यानि कि वो और तेजी से क्याए कि उस चीज को सीख पाते हैं और लंबे समय तक वो चीज उनको याद रहे पाती है, यदि हम कोई वीडियो या फिल्म बगएरा के डायलोग बगएरा हम देखते हैं इसको हम देख करके सुन करके क्याए कि याद करते हैं तो याद हमको automatic हो जाता है और तेजी से याद होता है और लंबे समय तक हमको या लेंग्वेज बेरियर बेट्विन देख टोडेंसे के डेशने ऐडंगयो जाते हैं पर रहें नहीं तो याद करते हैं इसकी जो वीडियो है क्वालिटी से उसकी उससे क्या है कि हम अपने स्टुडेंट्स को अच्छी तरीके से बेटर तरीके से समझा सकते हैं तो यह लेंग्वेज बेरियर में भी कहाए कि आपकी है और आपकी लर्निंग को और ज्यादे इफेक्टिव पनाता है ने शाता है तो प्रवाइड आपोस्टनिटी सिच्वेशन टाइप अफ लर्निंग फिल्ट्रिप यह हमको एक प्रकार से पॉन्शेटी भी देता है कि हम उस सिच्वेशन में से लर्निंग कर सके जैसरों क orig Weight के माध्यम से मतला मैं चीजों का अध्यन करना है जा घर्रम किसी जूब के बारे में या कीश नीम के पत्तिवा नहीं समझा सकते घ्लैस्रोंं belts i करते हुद हिम उसको ले जाकर कि कि सी नीम के पेड के पास ले या कर उसको र्यालीटि में सुबती के साथ हम उसको लेक्ट्चर दे कि यानि कि आपको एवी एड्स के माध्यम से आपको एक एक्कुरेट इंफोर्मेशन प्राप्त होती है जिससे आप उसको अंडरिस्टेंड कर पाते हो और जो भी आपके आपका लेक्शर दिलीवर कर रहे हो वो भच्चों को शूदेंट्स को कहयी कि समझ में आना चाहिए नेश्ट आता है आपका they should be simple आपका lecture बिलकुल एकदम simple होना चाहिए जिससे students आसानी से उस चीज को समझ सके आप जो एडिविजुलेट्स बना रहे हो जैसे कि आप चार्ट बना के लेके आ रहे हो तो वो चार्ट्स के जो contents है वो visible होने चाहिए और एकदम पूरी तरह से simple manner में होने चाहिए ताकि students आसानी से उसको समझ सके they should be accurate in every respect आपका जो lecture होगा वो बिलकुल accurate होना चाहिए कोई भी गलती की गुझेस के अंदर नहीं होने चाहिए आप पहले ही प्रिप्रान करके अपने lecture को तयार करें जो भी अविएाट्स आप बना रहे हो चाहिए वो ब्लेक बोर्ड के अंदर बना रहे हो चाहिए आप lesson planning कर रहे हो या पिर आप पोश्टर बना रहे हो या फिर आप कोई project तयार कर रहे हो तो वो सारी चीज़े आप पहले से ही तयार रखें और कोई भी गलती गुंजेश के नहीं ना हो तो आपका जो लेक्चर है वो ज्यदा एफेक्टिव हो सकता है आप जो भी ओवी एट्स का यूज कर रहे हो वो ज्यादा एकोनोमिलिकली रूप से वो ज्यादा महेंगे नहीं होने चाहिए सस्ते होने चाहिए विजली भी अविलेबल हो जाये एच फार एच पोसिबल दे शुडबी इंप्रॉवाइजट आप जो भी लेक्चर तयार करते हो एवी एट्स के मध्यम से वो उनको समय समय पर क्या है कि इंप्रॉवाइज भी करते रहना चाहिए अपडेट करते रहना चाहिए नए श्रा था आपका दे शुडबी लार्जर होना चाहिए कि स्टुडेंस जितने भी आपके हैं वो सारे इस चीजु उस प्लैघबोर को देख सके या फिर आप अगर प्रोजेक्टर स्कीन का प्योग कर रहे हो या यरा लस्रेटि प्रोजेक्टर का प्योग करते हो आप जो इस्क्रीन है वह अतनी लार्जर आपको कि सारे स्टूडेंट्स के लिए वो विजीवल हो सके निश्टाता है दे शुड बी ट्रू रिपर्जेंटेटिव ओफ दा रियल तिंग्स आपका जो एविएट्स होगा वो रियल तिंग्स को रिपर्जेंटेटिव करने वाला होना चाहिए जैसे कि आप हट के इसके यह अपनाते हो यह बिल्कुल इस तरह लगना चाहिए कि वह एक जिसे एक रियल हर्ट है और रियल हर्ट के बारे में जैसे उसके संदस्टना से अधर इंडिगेंट्स है वो सारी चीजें कि बिल्कुल एक दम ट्रू रिपर्जेंटेटिव होनी चाहिए जिससे कि श सही तरीके से उसके बारे में समझ सके तो नेश्ट आता है आपका दे शुड भी एंकरेज स्टूडेंट्स पार्टिसिपेशन वेन एप्रोपियर आपका जो ओडिविज्वल एड्स है वो इस प्रकार से होना चाहिए कि आप स्टूडेंट्स का पार्टिसिपेशन भी उस इस तरह से आज हमने